नमस्कार दोस्तों, मैं आपको फिर से बताने जा रहा हूं एक ऐसी मायावी जड़ी बूटी के बारे में जो कि बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली है। मित्रों, इस चमत्कारी जड़ी बूटी का नाम है इंद्रजाल। जी हाँ दोस्तों, यह इतनी ज़्यादा शक्तिशाली होती है कि भूत, बाधा, जिन, प्रेत आदि नकारात्मक ऊर्जा से आपके घर की और आपकी रक्षा करती है और दोस्तों सभी प्रकार की समस्याओं का निवारण करती है, चाहे फिर वह ग्रह दोष हो या फिर किसी बच्चे का पढ़ाई में मन ना लगता हो या फिर दोस्तों आपके जीवन से जुड़ी कोई भी समस्या हो, हर समस्या का समाधान इस मायावी जड़ी बूटी इंद्रजाल से किया जा सकता है। तो दोस्तों, मैं आपको इंद्रजाल जड़ी बूटी के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। मित्रों, एक इंद्रजाल नामक पुस्तक भी है। जब भी इंद्रजाल का नाम आता है तो दोस्तों लोगों के स्वप्न में एक चीज हमेशा से रहती है और उनके याद में यह चीज रहती है कि इंद्रजाल नामक एक पुस्तक भी होती है जिसमें बहुत सारे तंत्र मंत्र एवं बहुत सारी रहस्यमयी विद्याएं होती हैं, जिनको सिद्ध करके मनुष्य दुनिया में कुछ भी हासिल कर सकता है और कई हैरत अंगेज कारनामे करके दिखा सकता है। लेकिन दोस्तों, यह प्राचीन इंद्रजाल पुस्तक जो थी वह भोजपत्र में, ताम्रपत्र में एवं स्वर्ण पात्र में भी लिखी गई थी। लेकिन दोस्तों, यह असली प्राचीन महाइंद्रजाल किसके पास है अभी भी रहस्य बना हुआ है। लेकिन है तो है, लेकिन कहाँ है यह अभी तक किसी को नहीं पता। लेकिन दोस्तों, एक आंकड़े के अनुसार एवं कुछ जो तांत्रिक हैं उनके अनुसार मत है कि जो प्राचीन नामक इंद्रजाल है, जो बहुत ही पुरानी इंद्रजाल है, जो कि भोजपत्र में, ताम्रपत्र पर, स्वर्ण पत्र में लिखी गई है, उसके अंश को जो है धीरे धीरे लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, आजकल इंद्रजाल नामक पुस्तक बहुत सारे तांत्रिक लेखकों द्वारा बाजार में उतारी जा रही हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित नहीं हो रही है, क्योंकि दोस्तों जो असली चीज़ होती है उसकी बात ही अलग होती है। तो दोस्तों चलिए हम इसकी बात ना करके हम महामायावी और चमत्कारी तांत्रिक जड़ी बूटी इंद्रजाल के बारे में बात करते हैं। आपको बताते हैं इस इंद्रजाल के बारे में, जो यह चमत्कारी इंद्रजाल नामक जड़ी बूटी है, इसमें कई रहस्यमयी शक्तियां विराजमान हैं, जो कि दोस्तों ऐसे ऐसे कार्य कर सकती है कि शायद ही कोई जड़ी बूटी ऐसा कार्य करके दिखा दे।
दोस्तों, यह जो जड़ी बूटी होती है यह समुद्र में पाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, इसका जो पौधा होता है यह जालीदार होता है। जिस तरह से मकड़ी का जाला होता है उसी प्रकार से इसका भी पौधा होता है समुद्र के अंदर। साथ ही साथ दोस्तों, आपने मोर पंख का पौधा देखा होगा, सेम उसी की आकृति का होता है, लेकिन यह समुद्र के अंदर पाया जाता है। और जब यह सूख जाता है, सूखने के पश्चात यह दोस्तों काला हो जाता है और काला हो जाने के पश्चात इसका प्रयोग किया जाता है और इससे कई चमत्कारी आयुर्वेदिक बूटियां भी बनाई जाती हैं जो रोगों को दूर करती है। लेकिन दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी जरूर दबा लें ऐसी ही वीडियो पाने के लिए, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल के माध्यम से आपके लिए रहस्यमय जानकारी लाते रहते हैं जो आपके ज्ञान में वृद्धि करता है। कई लोग दोस्तों पैसे लेते हैं, हजारों लाखों रुपए लेते हैं सिद्धि बताने के लिए, तांत्रिक साधनाएं बताने के लिए, बहुत सारी तांत्रिक जड़ी बूटियों की जानकारी देने के लिए भी पैसे लेते हैं। लेकिन दोस्तों हम किसी से पैसे नहीं लेते हैं, यह जानकारी बिल्कुल फ्री है और आपके कल्याण के लिए है ताकि आप लोग इसका लाभ उठा पाएं। लेकिन दोस्तों जब आप लोग सही से लाइक नहीं करते हो तो दोस्तों क्या होता है, हमारा हौसला टूट जाता है। तो आप सभी से अनुरोध है कि दोस्तों वीडियो को प्लीज़ लाइक करें ताकि हमारा हौसला बढ़े और चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं। जब आप घंटी दबा लेंगे दोस्तों, जब भी हम भविष्य में कोई नई वीडियो लेकर के आएंगे उसका संकेत आपको तुरंत मिल जाएगा, यानी आपको नोटिफिकेशन आपको उसका तुरंत प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों आपने देखा होगा कि कई ऐसे चैनल हैं जो दोस्तों बहुत सारा पैसा वसूलते हैं, पर पर हम आपसे पैसे नहीं वसूलेंगे, हम आपको एकदम फ्री और मुफ्त जानकारी देंगे। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं इस महामायावी तांत्रिक औषधि इंद्रजाल के बारे में। मित्रों, इंद्रजाल को ताबीज में यत्न से भरकर बच्चों के गले में धारण करवा दें, बुरी नजर से बचने की सदैव रक्षा होगी। जी हाँ दोस्तों, कहने का अर्थ है अगर आप मंगलवार या शनिवार को इंद्रजाल की जड़ को ताबीज में विधि विधान से मंगलवार या शनिवार को पूजा करके किसी भी देवी का मंत्र ले लें। मंत्र मंत्र जैसे है एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय बिच्चे, एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय बिच्चे, यह देवी माता का मंत्र है। और दोस्तों, इस महाइंद्रजाल को देवी माता का अंश माना जाता है। तो दोस्तों, आप इस मंत्र से 108 बार, जी हाँ दोस्तों, 108 बार पूरी विधि विधान से बता रहा हूं दोस्तों, कोई नहीं बताएगा। और लोग मंत्र बताने के पैसे लेते हैं, लेकिन मैं पैसे नहीं लेता मंत्र बताने के। दोस्तों, दोबारा से विधान को सही से और एक पेपर पर लिखते भी जाइएगा और आप चाहें तो वीडियो को बार-बार रिपीट करके भी देख सकते हैं। दोस्तों, मंगलवार या शनिवार आपको जो है indrajal जड़ी बूटी को अक्षत लेने हैं, सिंदूर लेना है, रोली लेना है, हल्दी लेना है, चंदन लेना है। इससे अभिषेक करके इसकी पूजा करें। और मंत्र जो मैंने आपको बताया है अभी, मंत्र है एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय बिच्चे। इस मंत्र से 108 बार जप करना है और इस indrajal नामक महा जड़ी बूटी को आपको अपने मंदिर वाले स्थान पर विराजमान करवा करके इसकी पूजा करनी है। 108 बार मंगलवार या शनिवार को करने से यह बूटी सिद्ध हो जाएगी। अगर आप रोज 108 बार मंत्र का जाप करते हैं इस बूटी के समक्ष इसको दिया दिखाते हुए या धूप बत्ती दिखाते हुए, तो दोस्तों यह और भी ज्यादा चमत्कारी हो जाती है। अगर इसे किसी, जी हाँ दोस्तों, अगर आप इसे किसी ग्रह में, जैसे सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, अमावस्या, दशहरा, दीपावली या फिर किसी भी शुभ नक्षत्र में जो है इस औषधि की पूजा करते हैं, तो दोस्तों आपको जो है ज़्यादा मंत्र जाप करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आप जो है मात्र 108 बार मंत्र का जाप करके जो है इस औषधि को सिद्ध कर लें, जो कि मैंने आपको बताया है। फिर से एक बार मंत्र बता देता हूं। मंत्र है एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय बिच्चे, यह मंत्र है, ठीक है दोस्तों। और इस जड़ी बूटी को किसी भी देवी के मंत्र से सिद्ध किया जा सकता है, ठीक है। आपको इस औषधि में उस महाशक्ति का अंश रूप मानना है और देखना है, और उसके बाद यह जो चमत्कारी महामायावी indrajal buti है अपना कार्य करना आरंभ कर देगी तत्काल। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों मैं आपसे अनुरोध बार-बार कर रहा हूं कि दोस्तों हमारी वीडियो को प्लीज लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी जरूर दबा लें ऐसी वीडियो पाने के लिए। साथ में दोस्तों इस जानकारी को दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि वो लोग भी इस चमत्कारी महा indrajal नामक जड़ी बूटी का लाभ ले सकें। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि मंगलवार शनिवार को indrajal की जो जड़ी बूटी है उसको जो है आपको विधि विधान से सिद्ध करना है, उसकी पूजा करना है। पूजा करने के बाद indrajal को जो indrajal की जड़ी है उसको तोड़ करके थोड़ा सा, ठीक है, ताबीज में, चांदी की ताबीज हो, तांबे की ताबीज हो, पीतल की ताबीज हो या लोहे की ताबीज हो, उसमें भर करके अगर गले में धारण करते हैं, किसी बच्चे को धारण करवा देते हैं, तो दोस्तों उसको कभी भी बुरी नज़र नहीं लगेगी। जी हाँ दोस्तों, लेकिन ध्यान रखें, असली ओरिजिनल indrajal जड़ी बूटी खरीदें। जी हाँ दोस्तों, आपको यह अमेज़न पर तथा बहुत सारी ऐसी वेबसाइट हैं जो इंडियन वेबसाइट है, वहां से आप खरीद सकते हैं, ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, इससे क्या होगा, जब आप indrajal नामक जड़ी बूटी को ताबीज में भरकर गले में धारण करते हैं, आपकी बुरी नज़र से रक्षा होती है, नकारात्मक ऊर्जा से रक्षा होती है। पढ़ाई करने वाले बच्चे बुक मार्क की तरह इसका उपयोग अपनी पुस्तक में करें, उनकी पढ़ाई के प्रति रुचि बढ़ने लगेगी। गर्भवती महिला को यदि एक काले कपड़े में indrajal जड़ी बूटी को बंद करके indrajal धारण करवा दिया जाए तो यह सुरक्षित गर्भ के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होता है। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो एक दूसरे के ऊपर जादू टोना करते रहते हैं, तो आप उससे बचे रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, और मंगलवार के दिन माँ दुर्गा का ध्यान करके indrajal को पीसकर पाउडर बना लें। यदि शत्रु के ऊपर किसी तरह अथवा उसके भवन में यह पाउडर छिड़क दिया जाएगा तो उसके शत्रुवत व्यवहार में आशातीत परिवर्तन होने लगेगा, अर्थात आपका शत्रु आपका मित्र बन जाएगा और वह दुश्मनी भूल जाएगा। लेकिन दोस्तों, फिर भी आप अपने हिसाब से होशियारी बनाकर रखिएगा। संतान सुख की इच्छा रखने वाले पति पत्नी indrajal नामक महाजड़ी बूटी को ताबीज की तरह धारण करके नित्य कम से कम तीन माला मंत्र इस प्रकार है: ओम कृष्णाय दामोदराय धीमहि तन्नो विष्णु प्रियोदयात की जप किया करें। दोस्तों मंत्र दोबारा बता देता हूं मैं, ओम कृष्णाय दामोदराय धीमहि तन्नो विष्णु प्रियोदयात की जप किया करें। दोस्तों यह मंत्र मैं लिख भी दूंगा, ठीक है। भवन के वास्तु जनित कैसे भी दोष हो, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके घर में वास्तु दोष है, यानी कि घर का वास्तु दोष है और आप अपने घर मकान का वास्तु दोष ठीक करना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, वास्तु दोष से बचने के लिए और बदनजर तथा दुष्ट आत्माओं से रक्षा के लिए indrajal जड़ी को स्थापित कर लें अपने घर में।
ठीक है, चाहे मंदिर हो या फिर आप उसको किसी फ्रेम में जो है मढ़वा कर घर के सामने या द्वार में टांग लें। शुक्रवार के दिन शुभ मुहूर्त में एक इंद्रजाल भवन में किसी ऐसे स्थान पर स्थापित कर लें जहां से आते जाते वह दिखाई दिया करे। शुक्रवार को अपनी नित्य की पूजा में मंत्र ओम दुम दुर्गाय नमः जाप कर लिया करें। आपदा विपदा से घर की सदैव रक्षा होगी। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों इंद्रजाल नामक जो जड़ी बूटी है, जब आप उसको किसी फ्रेम में या मंदिर के स्थान में रखते हैं तो दोस्तों ऐसी जगह रखें जहां सबकी नजर पड़े। ठीक है, इंद्रजाल नामक, जी हाँ दोस्तों, जो इंद्रजाल नामक जड़ी बूटी है अपने आप में बहुत ही ज्यादा चमत्कारी है मित्रों, इतना ज्यादा कि मैं आपसे क्या बताऊं। दोस्तों यह एक विशेष प्रकार की चमत्कारी वनस्पति है। यह यह कुछ मोर पंख झाड़ी के पत्ते से मिलती जुलती है। यह परस्पर उलझी हुई एक जाली सी प्रतीत होती है। भूत प्रेत, जादू टोने, दुष्ट आत्माओं के दुष्प्रभाव को दूर करने आदि में इसका व्यापक प्रयोग किया जाता है। यदि इसको सिद्ध कर लिया जाए तो वाणी के प्रभाव से अनेक कार्यों में सफलता प्राप्त करने तथा भविष्य की घटनाओं की भविष्यवाणी करने की दिव्य शक्ति तक इसके प्रयोग से प्राप्त की जा सकती है। इंद्रजाल की एक पूरी टहनी अपने कार्य अथवा निवास स्थान पर लगा लेने से वहां कोई भी अदृश्य दुष्ट या दुष्प्रभाव या दुष्ट आत्मा आपको हानि नहीं पहुंचा पाता, चाहे फिर वह बुरा आदमी ही क्यों ना हो। एक प्रकार से इंद्रजाल नामक यह महामायावी जड़ी बूटी एक सुरक्षा कवच का कार्य करता है। इसको अच्छा प्रभाव प्राप्त करने के साथ साथ यदि सुंदरता से अलंकरण कर लिया जाए तो सजावट के रूप में भी प्रयोग किया जा सकता है। इसकी स्थापना के लिए शुभ दिन मंगल और शनिवार है। यदि यह मंगल और शनि की होर में उपयोग की जाए तो और भी शुभ एवं बहुत ही अच्छा प्रतीक सिद्ध हो सकती है। दोस्तों यह इंद्रजाल नामक जो वनस्पति है अपने आप में बहुत ही चमत्कारी है। आप इसका लाभ उठाइए और लोगों को भी इस जानकारी के बारे में बताइए और शेयर करिए दोस्तों। लेकिन दोस्तों ध्यान रखें, नकली इंद्रजाल नामक जड़ी बूटी से सावधान रहें। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों जो यह जड़ी बूटी होती है यह समुद्री पौधा होता है जो कि झाड़ी नुमा होती है, मकड़े की जाली की तरह, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। ठीक है दोस्तों, और जब यह सूख जाती है तो एकदम काली पड़ जाती है। लेकिन दोस्तों आप जो है इसके जांच पड़ताल कर सकते हैं। यूट्यूब पर बहुत सारी ऐसी वीडियो हैं, गूगल पर बहुत सारी ऐसी जानकारी हैं जिसमें आप इंद्रजाल के बारे में असली इंद्रजाल कौन सी है आसानी से पता लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको जानकारी पसंद आई होगी। तो दोस्तों हमारी वीडियो इसलिए लंबी हो जाती है क्योंकि दोस्तों हम आपको जो भी जानकारी देते हैं विस्तार पूर्वक देते हैं ताकि आपको समझ में आ सके। इस महामायावी indrajal जड़ी बूटी का प्रयोग करके अपना कल्याण कीजिए, दूसरों का कल्याण कीजिए। अगर फिर भी कुछ ना समझ में आए तो दोस्तों आप हमसे कमेंट में पूछिए, हम आपको उसका उत्तर देंगे, आपके उत्तर का प्रति उत्तर भी देंगे। उम्मीद करता हूं आपको यह जानकारी पसंद आएगी। दोस्तों आप सभी से अनुरोध है हमारे वीडियो को लाइक जरूर किया करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और घंटी भी जरूर दबाइएगा और इस वीडियो को शेयर भी जरूर करिएगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आपके लाइक करने से, वीडियो सब्सक्राइब करने से, घंटी दबाने से और वीडियो को शेयर करने से दोस्तों हमको हौसला मिलता है और हम फिर अगली बार और भी अच्छी अच्छी जानकारी आपके लिए लेकर के आते हैं। आपने वीडियो देखी, आपका कोटि कोटि हृदय से धन्यवाद करता हूं मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।